आज का टॉपिक है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस ऑफ यूरिया। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यूरिया की प्रॉपर्टीज़ के बारे में जान लेते हैं। इसको आप नोट कर लो या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। और ये है यूरिया के यूजेस, इसको भी आप नोट कर लेना। और ये है यूरिया के रॉ मटेरियल के बारे में, इसको भी आप लिख लेना। और ये है यूरिया की रिएक्शन, इसको भी आप नोट कर लेना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हम इस डायग्राम की हेल्प से पूरी प्रोसेस को समझने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। स्टेप वन, सबसे पहले हम तीन से पाँच मोल अमोनिया और एक मोल सी ओ टू लेते हैं। उसको हम कंप्रेसर की हेल्प से कंप्रेस करके यूरिया सिंथेसिस ऑटोक्लेव में भेजते हैं।
जो स्टेप मैंने अभी आपको समझाया है उसको मैंने लिखा भी है, आप चाहो तो अपने तरीके से भी लिख सकते हो। आपको आगे हर एक स्टेप ऐसे ही लिखा हुआ मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
स्टेप टू, कंप्रेस अमोनिया और सी ओ टू को हम यूरिया सिंथेसिस ऑटोक्लेव में भेजते हैं। यहाँ पर टेम्परेचर 185 डिग्री सेल्सियस, प्रेशर 180 एटीएम होता है। रिएक्शन को मेंटेन करने के लिए हम यहाँ पर कूलिंग वाटर की सप्लाई करते हैं। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर सी ओ टू और अमोनिया आपस में रिएक्शन करती है और हमको अमोनियम कार्बामेट मिलता है। ठीक है, फिर हम अमोनियम कार्बामेट में से वाटर को रिमूव कर देते हैं और हमको यूरिया मिलती है। यहाँ पर हमको 33% यूरिया मिल जाती है और साथ ही साथ हमको अनरिएक्टेड गैसें जैसे कि अमोनिया, सी ओ टू, अमोनियम कार्बामेट मिलता है। चलिए इस पॉइंट को हम नोट कर लेते हैं। स्टेप थ्री, 33% यूरिया और अनरिएक्टेड गैसों को हम फ्लैश इवोपरेटर में भेजते हैं। यहाँ पर हम यूरिया की कंसंट्रेशन को इंक्रीज़ करते हैं। यहाँ पर हम यूरिया में से अनरिएक्टेड गैसों को रिमूव कर देते हैं। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो टेम्परेचर होता है वो 140 डिग्री सेल्सियस और प्रेशर 27 एटीएम होता है। यहाँ पर क्या होता है, जो यूरिया में अनरिएक्टेड गैसें होती हैं वो वेपर की फॉर्म में चेंज होकर ऊपर से निकल जाती हैं, जिसको हम रिसाइकलिंग के लिए भेज देते हैं। ठीक है, चलिए अब इस पॉइंट को हम नोट कर लेते हैं। स्टेप फोर, अब यहाँ से जो हमको यूरिया मिलती है उसमें अभी भी कुछ मात्रा में ऑफ गैसेस जैसे कि अमोनिया और सी ओ टू होती है। ठीक है, यूरिया की कंसंट्रेशन को और ज़्यादा इंक्रीज़ करने के लिए हम अपने यूरिया मिक्सचर को फ्लैश ड्रम इवोपरेटर में भेजते हैं। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो ऑफ गैसेस होती हैं जैसे कि अमोनिया और सी ओ टू, उसको हम कहाँ भेजते हैं, रिसाइकलिंग के लिए भेज देते हैं या फिर उसको हम दूसरे काम में यूज़ कर लेते हैं। ठीक है, अब आप लोग ये सिंबल देख रहे होंगे, इसको बोलते हैं स्टीम सोर्स और इसको बोलते हैं प्रेशर रिड्यूस वॉल्व। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ से हम स्टीम को मेंटेन करते हैं। अगर हमको रिएक्शन में स्टीम देनी है तो स्टीम देते हैं, अगर स्टीम यहाँ से लेनी है तो स्टीम ले लेते हैं। और इसको बोलते हैं प्रेशर रिड्यूस वॉल्व। यहाँ से हम रिएक्शन का प्रेशर मेंटेन करते हैं। चलिए इस पॉइंट को लिख लेते हैं। स्टेप फाइव, अब हमको यहाँ से फ्लैश ड्रम इवोपरेटर से 80% एक्वस यूरिया मिलती है, जिसको हम मोल्टन में बदलने के लिए वैक्यूम इवोपरेटर में भेजते हैं। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर प्रेशर होता है 60 सी एम एच जी और टेम्परेचर होता है 135 डिग्री सेल्सियस। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हमको 99% मोल्टन यूरिया मिलती है, जिसमें 1% मतलब 1% वाटर होता है। चलिए इस पॉइंट को नोट कर लेते हैं। स्टेप सिक्स, अब जो 99% मोल्टन यूरिया होती है उसको हम भेजते हैं प्रिलिंग टावर में। प्रिलिंग टावर वो टावर होता है जो किसी भी मोल्टन को दाने के फॉर्म में बदल देता है। अब क्या होता है, यहाँ से हम अपनी यूरिया को बकेट की सहायता से नीचे स्प्रे कराते हैं और साथ ही साथ नीचे हम कूलिंग एयर को सप्लाई करते हैं। जब मोल्टन यूरिया और कूलिंग एयर आपस में कांटेक्ट में आती है तो मोल्टन यूरिया दाने के फॉर्म में बदल जाती है, मतलब ग्रैनुलस के फॉर्म में बदल जाती है और हमको यहाँ से दानेदार यूरिया मिलती है जिसमें 1% से भी कम बायरूट होता है। चलिए इस पॉइंट को हम नोट कर लेते हैं और हमको यहाँ से यूरिया मिल जाती है।
और इसी स्टेप के साथ आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो और ऐसी वीडियो नोट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।